हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है neelamtandon और मैं हूं आपके Maths टीचर। तो इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं स्टैंडर्ड 9 पार्ट 1 का lesson number 5 linear equations in two variables. तो बेसिकली इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट 5.1। तो चलो स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना।
चैप्टर स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमें इस चैप्टर का नेम समझना होगा। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, linear equations in two variables.
देखो इक्वेशन का मतलब आपने सिक्स स्टैंडर्ड से ही पढ़ा है कि इक्वेशन का मतलब क्या होता है, इक्वल। इक्वल मतलब इक्वल साइन के लेफ्ट साइड और इधर वाला जो पार्ट होता है वो होता है राइट साइड। तो ये हो गया equation means something is equal, left side right side कुछ इक्वल है। उसके बाद हमें यहाँ पे दिख रहा है टू वेरिएबल्स, मतलब वेरिएबल्स का मतलब क्या होता है, लेटर्स जो हम यूज करते हैं ना, A B C, X Y Z या पी क्यू आर, वो सब क्या होते हैं, या कोई भी लेटर हम यूज करते हैं तो उसे हम वेरिएबल्स कहते हैं। तो सपोज टू वेरिएबल्स हमने क्या लिए, एक्स एंड वाई।
वेरिएबल्स के बीच में कोई ऑपरेशन है, सपोज हमने एडिशन ले लिया,
तो ये हमने क्या ले लिया, टू वेरिएबल्स ले लिया, इक्वेशन ले लिया। सपोज ये कोई इक्वेशन है x plus y equals to two, तो ये इक्वेशन क्या होगी, linear equation in two variables. अब आप कहेंगे कि लीनियर का मतलब क्या होता है। देखो लीनियर का मतलब होता है कि जो वेरिएबल्स की पावर है वो हमेशा वन होनी चाहिए। अगर यहाँ पे एक्स स्क्वायर होता या एक्स क्यूब होता या फिर वाई स्क्वायर होता, इसका मतलब अगर इसकी पावर मोर देन वन होती तो वो लीनियर इक्वेशन नहीं होता। लीनियर इक्वेशन का मतलब होता है कि वेरिएबल्स की पावर हमेशा वन होती है। तो होपफुली आपको linear equation in two variables का मतलब समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे टू वेरिएबल्स हैं, उनके बीच में कोई ऑपरेशन है और ये एक इक्वेशन है, तो ऑब्वियसली इक्वल साइन रहेगा और ये लीनियर है बिकॉज यहाँ पे वेरिएबल की पावर जीरो है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना प्रैक्टिस सेट 5.1। देखो यहाँ पे हमें फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, by using variables x and y form any five linear equations in two variables. जैसे कि अभी हमने हेडिंग पढ़ा था, बिल्कुल वैसे ही इक्वेशन फॉर्म करने हैं और यहाँ पे हमें वेरिएबल्स गिवन है एक्स और वाई। एक्स वाई की जगह कोई और भी वेरिएबल्स अगर दिए हो, ए बी हो या जो भी हमें दिए हुए हो, उनको हमें यूज करना है और इक्वेशन फॉर्म करना है। ऐसे कोई कंडीशन यहाँ पे हमें मेंशन नहीं की है, तो हम रैंडमली यहाँ पे कोई भी इक्वेशन फॉर्म कर सकते हैं। देखो यहाँ पे अब हम क्या करने वाले हैं, फाइव इक्वेशन बनाने वाले हैं और वेरिएबल्स हमें यहाँ पे गिवन है एक्स एंड वाई। तो हमें क्या करना है, एक्स और वाई को यूज करना है। तो ये बहुत ही रैंडम और ओपन एंडेड क्वेश्चन है, इसके कोई भी आंसर हो सकते हैं। जैसे सपोज यहाँ पे हम लिख सकते हैं x plus y equals to two. Next हम लिख सकते हैं x minus y equals to six.
X minus three y equals to eight. देखो यहाँ पे प्लस साइन आप लगा सकते हैं, माइनस साइन लगा सकते हैं, या इसके साथ कोई कॉफिशिएंट भी लगा सकते हैं। आपको पता है ना कॉफिशिएंट का मतलब क्या होता है? कॉफिशिएंट का मतलब ये होता है कि जो वेरिएबल के साथ जो नंबर लिखा हुआ रहता है ना, उसे हम कहते हैं उसका कॉफिशिएंट। तो थोड़ी सी वैरायटी के लिए आप कॉफिशिएंट के साथ भी बना सकते हैं, या फिर हम लिख सकते हैं two x plus five y equals to eleven. ये जो नंबर्स होते हैं इन्हें हम कहते हैं कॉफिशिएंट और ये होता है वेरिएबल। तो थोड़ी वैरायटी के लिए हमने यहाँ पे कॉफिशिएंट भी डाल दिया। और हम लिख सकते हैं x minus y equals to nine. तो ये हो गए हमारे फाइव लीनियर इक्वेशन। आप चाहें तो कोई भी इक्वेशन डाल सकते हैं, बट हाँ लीनियर रहेगा तो आपको याद रखना है कि आपको वेरिएबल का पावर नहीं डालना है। ये जो हम लिखते हैं ये इसके कॉफिशिएंट होते हैं, बट यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर ऐसा आपको नहीं लिखना है, वरना वो लीनियर इक्वेशन नहीं होगा। तो ये हमने क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व कर लिया। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। देखो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, write five solutions of the equation x plus y equals to seven. तो हमें क्या करना है, x और y की वैल्यू हमें लिखनी है। ऐसे फाइव सॉल्यूशंस बनाने हैं कि x के प्लेस में और y के प्लेस में हम कुछ नंबर रखेंगे और जब उनको ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सेवन आना चाहिए। तो बहुत सिंपल है, यहाँ पे हमको क्या करना है, कोई नंबर रखना है। फॉर एग्जाम्पल x के प्लेस में x इक्वल्स टू अगर हमने थ्री लिया, y इक्वल्स टू अगर हमने फोर लिया, तो थ्री प्लस फोर कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो वो उसका वन सॉल्यूशन हो जाएगा। तो ऐसे हमें फाइव सॉल्यूशंस बनाने हैं। तो अब हम आ गए क्वेश्चन नंबर टू में। तो हमें यहाँ पे x और y के प्लेस में कोई नंबर रखने हैं जिसका सम जो है वो कितना होना चाहिए, सेवन होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम x इक्वल्स टू सपोज हमने थ्री ले लिया, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, और y इक्वल्स टू अगर हमने फोर ले लिया तो उसका सॉल्यूशन कितना होगा, सेवन होगा कि नहीं, ये हम जरा चेक कर ले। X के प्लेस में अगर हमने थ्री लिखा प्लस y के प्लेस में अगर हमने फोर लिखा तो कितना आ रहा है, सेवन आ रहा है। सेम सॉल्यूशन आ रहा है कि नहीं, तो वैसा ही है। सेकेंड हम क्या ले सकते हैं, सेकेंड हम ले सकते हैं x इक्वल्स टू टू ले लिया और y इक्वल्स टू हमने क्या ले लिया, फाइव ले लिया। तो यहाँ पे x के प्लेस में हम लिखेंगे टू प्लस y के प्लेस में अगर हमने फाइव लिखा तो कितना आ रहा है, सेवन आ रहा है। मतलब इसका सम जो है वो कितना होना चाहिए, सेवन होना चाहिए। यहाँ पे आप कोई भी नंबर रैंडमली लिख सकते हो जिसको अगर हमने सॉल्व किया तो हमें यहाँ पे सेवन मिलना चाहिए, बस इस बात का ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पे x और y के प्लेस में आप कोई भी नंबर्स ले सकते हो अपने अकॉर्डिंग।
X equals to अगर हमने वन लिया तो y equals to हमें क्या लेना होगा? सिक्स लेना होगा। जैसे ये क्या हो जाएगा? One plus six equals to seven. या फिर इसका ऑपोजिट भी हम कर सकते हैं कि x के प्लेस में अगर हमने सिक्स ले लिया है तो y हमें कितना लेना होगा? वन लेना होगा। तो यहाँ पे हम सिक्स प्लस वन करेंगे तब भी यहाँ पे सेवन आ जाएगा। अब हम थोड़ी सी वैरायटी ले लेते हैं तो थोड़े से माइनस वाले ले लेते हैं। तो अगर x के प्लेस में अगर हमने माइनस वन लिया तो y के प्लेस में हमें क्या लेना होगा? एट लेना होगा। देखो, यहाँ पे अगर x के प्लेस में अगर हमने माइनस वन लिखा प्लस ये कितना है? एट है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। तो एट में से वन माइनस किया तो वो कितना हो रहा है? सेवन हो रहा है। वैसे तो आप एडिशन वाले नंबर्स लेंगे तब भी चलेगा, बट ठीक है, थोड़ी सी वैरायटी के लिए हमने यहाँ पे माइनस वाले नंबर्स भी ले लिए। तो यहाँ पे आप कोई भी नंबर्स यूज कर सकते हो, बट मेक श्योर कि उसका सॉल्यूशन सेवन आना चाहिए। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। यहाँ पे हमें गिवन है solve the following sets of simultaneous equations. तो यहाँ पे हमें साइमल्टेनियस इक्वेशंस दिए हुए हैं। इसका मतलब क्या होता है कि दो लीनियर इक्वेशन हमें दिए हुए होते हैं, साथ में दिए हुए होते हैं और जिनका एक यूनिक एक जैसा सॉल्यूशन होता है। तो यहाँ पे हमें ये दो इक्वेशन गिवन है जो साइमल्टेनियस इक्वेशन है, इन्हें हमें सॉल्व करना है। करने का मतलब है कि हमें x और y की वैल्यू निकालनी है। देखो, इसको सॉल्व करने का आपके टेक्स्ट बुक में टू मेथड्स गिवन है। पहला मेथड है एलिमिनेशन मेथड और दूसरा है सब्स्टिट्यूशन मेथड। तो आज मैं ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने वाली हूँ एलिमिनेशन मेथड से। अगर आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड से भी सॉल्यूशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कि, कि सब्स्टिट्यूशन मेथड में भी वीडियो बनाऊं तो मैं उसमें भी बना दूंगी। और हाँ, अगर क्वेश्चन में ये मेंशन है कि आपको इसे एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है तो आपको उसको एलिमिनेशन मेथड से ही सॉल्व करना होगा। और अगर ये मेंशन है कि सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करो तो आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड ही यूज करना होगा। Because यहाँ पे क्वेश्चन में ऐसा कुछ मेंशन नहीं है तो आप कोई भी मेथड यूज कर सकते हो। तो फिलहाल मैं अभी एलिमिनेशन मेथड से ये सारे सॉल्व करने वाली हूँ। अब हम सॉल्व करते हैं इसका question number one by using elimination method. तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, एलिमिनेशन मेथड यूज कर रहे हैं। तो सबसे फर्स्ट इक्वेशन जो है वो हम लिख लेते हैं x plus y equals to four और इसको हम कंसीडर करते हैं इक्वेशन वन। सेकेंड इक्वेशन हमें क्या गिवन है, two x minus five y equals to one और इसको हम कंसीडर करते हैं इक्वेशन टू। ये इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले ये देखना होगा कि वेरिएबल के साथ जो कॉफिशिएंट है वो कम से कम एक वेरिएबल के सेम होने चाहिए। मतलब देखो यहाँ पे x के साथ वन है, यहाँ पे x के साथ टू है, मतलब इसके जो कॉफिशिएंट है किसके, x के कॉफिशिएंट, आपको पता चल गया ना कॉफिशिएंट मतलब नंबर, यहाँ पे वन है यहाँ पे टू है, इसका मतलब ये कॉफिशिएंट सिमिलर नहीं है। अब हम y को देखेंगे तो y में भी आप देखोगे यहाँ पे वन है और यहाँ पे फाइव है, मतलब x और y दोनों के कॉफिशिएंट यहाँ पे सिमिलर नहीं है। तो हमें क्या करना होगा, सिमिलर करना होगा।
या तो हमें यहाँ पे y में यहाँ पे फाइव बनाना होगा या x के साथ यहाँ पे टू बनाना होगा। तो अगर ये टू एक्स हो जाएगा और ये टू एक्स हो जाएगा तो ये आपस में कैंसिल हो सकते हैं। तो ये हम कैसे कर सकते हैं? हम क्या करेंगे कि अगर हम इक्वेशन वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये x जो है वो कितना बन जाएगा? टू एक्स हो जाएगा। तो हम टू एक्स और टू एक्स को कैंसिल करके वहां से y की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया multiplying equation one by two. तो ये वाले इक्वेशन को क्या करेंगे, हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे। इसका मतलब टू से हम ये पूरे पार्ट को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। हम ये इक्वेशन वन को टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, two x plus two y equals to two four ज़ा एट। तो ये न्यू इक्वेशन जो है इसको हम कंसीडर करेंगे इक्वेशन थ्री। नाउ अभी देखो हमारे पास है इक्वेशन टू और इक्वेशन को हमने थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया, उसको हमने टू से मल्टीप्लाई किया। तो अब आप देख सकते हैं कि इक्वेशन टू जो है वहां पे टू एक्स है और इक्वेशन थ्री में भी टू एक्स है, मतलब एक्स वाला जो वेरिएबल है उसके कॉफिशिएंट सिमिलर है। तो यहाँ पे हमें ये दो इक्वेशन को यूज करना होता है। तो ये दो इक्वेशन को या तो हम एडिशन करते हैं या सब्ट्रैक्शन करते हैं, वो डिपेंड करता है। जैसे यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे टू एक्स क्या है, पॉजिटिव है, यहाँ पे टू एक्स क्या है, पॉजिटिव है, तो प्लस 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 होता है। तो वहां पे अगर हम एडिशन करेंगे तो ये दोनों आपस में कैंसिल नहीं हो सकते हैं। तो इस वाले केस में क्या करेंगे, हम यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, now subtracting equation two from equation three. तो ये हमने यहाँ पे लिख लिया, now subtracting equation two from equation three. तो सबसे पहले हम यहाँ पे इक्वेशन थ्री लिख लेते हैं। इक्वेशन थ्री क्या है, two x plus two y equals to eight, और इक्वेशन टू है हमारे पास two x minus five y equals to one. अब हमें क्या करना है, यहाँ पे माइनस करना है। तो यहाँ पे जो साइन होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। जैसे अभी क्या है, ये प्लस है तो ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। जैसे ये माइनस है तो ये यहाँ पे प्लस हो जाएगा और ये प्लस है तो ये यहाँ पे माइनस हो जाएगा। मतलब ये जो साइन चेंज होता है वो सिर्फ सब्ट्रैक्शन के टाइम में आता है, जब एडिशन होता है तो कोई साइन चेंज नहीं होता है, ये आपको ध्यान रखना है। और सिर्फ ये जो नीचे वाले नंबर्स हैं उनके साथ में जो यहाँ पे साइन है वो हमने चेंज कर दिया। अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, प्लस है, तो ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस। तो एट में से हमने वन को माइनस किया तो हमें मिला सेवन इक्वल्स टू, ये यहाँ पे प्लस है और ये प्लस है, because जो साइन जब चेंज हो जाता है उसको हम कंसीडर करते हैं। फाइव प्लस टू कितना हो जाएगा, सेवन, तो यहाँ पे हमें मिलेगा सेवन वाई और यहाँ पे हम लिख लेते हैं ये प्लस, तो यहाँ पे टू एक्स और टू एक्स जो है यहाँ पे ये प्लस है और यहाँ पे माइनस है, तो ये दोनों जब माइनस होंगे इसका मतलब ये आपस में कैंसिल हो जाएँगे, कैंसिल होंगे मतलब माइनस हो गए, तो यहाँ पे कितना बचा? जीरो। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं therefore seven y equals to seven. तो अब हम यहाँ पे y की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो हम y की वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा y equals to seven upon seven. अब इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं, सेवन वन जा सेवन वन जा, इट मीन्स हमें अब y की वैल्यू मिल गई है। y equals to कितना हो गया? वन। अगर हमें y की वैल्यू मिल गई है तो हम x की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। नाउ अब हम इक्वेशन वन या टू इन दोनों इक्वेशन में से किसी एक इक्वेशन में हम y equals to one ये वैल्यू पुट करेंगे तो हमें x की वैल्यू भी मिल जाएगी। तो अभी फिलहाल तो मैं इक्वेशन वन में y की वैल्यू पुट करती हूँ और x की वैल्यू निकाल लेती हूँ। तो ये हम यहाँ पे लिख लेते हैं, put y equals to one in equation number one. तो अभी हम क्या कर रहे हैं, इक्वेशन नंबर वन में हम y equals to one ले रहे हैं। तो इक्वेशन वन क्या थी हमारी, x plus y equals to four. तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं। तो x को हम लिखेंगे as it is, plus y के प्लेस पे हम लिखेंगे वन इक्वल्स टू फोर। तो अब हम यहाँ पे x की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो x equals to कितना हो जाएगा, फोर, और ये राइट साइड में आके हो जाएगा minus one. Therefore x equals to ये कितना हो जाएगा, थ्री। हमें यहाँ पे x और y दोनों की वैल्यू मिल गई है, इसका मतलब हमने यहाँ पे इसका सॉल्यूशन निकाल लिया है। तो अब हम इसका कंक्लूजन भी लिख लेते हैं और ये हो जाएगा इसका conclusion. Therefore x equals to three, y equals to one is the solution of the above equations. अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। तो यहाँ पे हमने लिख लिया बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड, ये है इक्वेशन नंबर वन और ये है इक्वेशन नंबर टू। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन से वेरिएबल के कॉफिशिएंट सिमिलर हैं। तो देखो यहाँ पे x के साथ टू है और यहाँ पे x के साथ थ्री है, मतलब ये तो सिमिलर नहीं है, इनके कॉफिशिएंट सिमिलर नहीं है। अब हम आते हैं y में, तो y यहाँ पे वन है और यहाँ पे भी y one है। इसका मतलब अब हमें यहाँ पे किसी के साथ मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, because already ये क्या है, यहाँ पे सिमिलर है। नाउ अब आप देखोगे कि यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है, मतलब प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। इसका मतलब ये यहाँ पे कैंसिल हो सकता है। इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, एडिशन करेंगे। जब सिमिलर साइन होते हैं तब हम सब्ट्रैक्शन करते हैं और जब डिफरेंट साइन है तो उसमें हम क्या करेंगे, एडिशन करेंगे। फाइव प्लस फाइव कितना हो जाएगा, टेन, ये हम लिख लेते हैं।
ये प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा तो ये वाला पार्ट जो है, ये क्या हो जाएगा? पूरा ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं ज़ीरो प्लस, यहाँ पे ये प्लस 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 हो जाएगा तो टू प्लस थ्री कितना हो जाएगा? फाइव। तो यहाँ पे ये कितना हो गया? फाइव एक्स। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं देयरफॉर, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं five x equals to ten. ये हमें मिला है। अब हम यहाँ पे x की वैल्यू निकाल सकते हैं। X equals to ये कितना हो जाएगा? टेन अपॉन फाइव। इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं, ये हो जाएगा फाइव वन जा और ये हो जाएगा फाइव टू जा टेन। It means हमें अब x की वैल्यू मिल गई है। X equals to हमें कितना मिल गया है? Two. X equals to two जो हमें वैल्यू मिली है उसको हम या तो इक्वेशन वन में पुट कर सकते हैं या फिर इक्वेशन नंबर टू में पुट करके वहाँ से हम y की वैल्यू निकाल सकते हैं। देखो इक्वेशन नंबर वन क्या था? Two x plus y equals to five. Therefore यहाँ पे हम लिख सकते हैं टू इंटू एक्स के प्लेस में हम लिखेंगे two plus y equals to five. ये कितना हो जाएगा? टू टू जा फोर, तो ये हो जाएगा four plus y equals to five. Therefore अब हमें क्या करनी है? Y की वैल्यू निकालनी है। Y equals to five और ये इधर राइट साइड में आएगा तो माइनस फोर। नाउ अब हम यहाँ पे y की वैल्यू निकाल लेते हैं। Therefore y equals to five में से फोर को हमने माइनस किया तो हमें कितना मिलेगा? वन। अब हमें यहाँ पे y equals to one और x equals to to दोनों वैल्यूज मिल गई है, तो अब हम इसका कंक्लूजन लिख लेते हैं। और ये कंक्लूजन ऐसे भी आप लिख सकते हैं, therefore x equals to two, y equals to one is the solution of the given equations. अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड, ये है इक्वेशन नंबर वन और ये है इक्वेशन नंबर टू। अब हम चेक करते हैं कोफिशिएंट को। देखो यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे वन है, ये सिमिलर नहीं है। यहाँ पे फाइव है, यहाँ थ्री है। It means y के वेरिएबल के साथ भी जो कोफिशिएंट है वो भी सिमिलर नहीं है। तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें इस x को थ्री बनाना होगा। इस x को थ्री बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इक्वेशन टू को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये हमने लिख लिया multiplying equation two by three. देखो इक्वेशन टू हम यहाँ पे लिख लेते हैं x minus three y equals to eight, जिसे हम मल्टीप्लाई करने वाले हैं थ्री से। तो ये हम लिख लेते हैं, थ्री को हमने x से मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा three x minus three three जा कितना हो जाएगा nine y equals to three eight जा ट्वेंटी फोर। तो ये जो न्यू इक्वेशन बना है इसको हम कंसीडर करते हैं इक्वेशन थ्री।
तो अब हमारे पास है ये इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को हमने मॉडिफाई करके इक्वेशन थ्री बना लिया है। अब हमें डिसाइड करना है कि हमें एडिशन करना है या सब्ट्रैक्शन करना है। देखो यहाँ पे थ्री एक्स पॉजिटिव है और यहाँ पे भी थ्री एक्स पॉजिटिव है, तो हमें क्या करना है, ये दोनों को कैंसिल करना होता है। बट दोनों अगर पॉजिटिव होंगे तो प्लस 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 होगा, उसको हम कैंसिल नहीं कर सकते। तो अब हम क्या करेंगे, इस वाले केस में हम सब्ट्रैक्शन करेंगे। अब हमने यहाँ पे लिख लिया now subtracting equation one from equation three. Equation three से हम इक्वेशन वन को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो इक्वेशन थ्री हम लिख लेते हैं three x minus nine y equals to twenty four और इक्वेशन वन हमें क्या दिया हुआ है, three x minus five y equals to sixteen. अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, सब्ट्रैक्शन करने वाले हैं। और जब हम सब्ट्रैक्शन करते हैं तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे साइन चेंज हो जाता है। ये जो नीचे वाला इक्वेशन होता है उसका साइन चेंज हो जाता है। ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस प्लस हो जाएगा और ये प्लस यहाँ पे माइनस हो जाएगा। अब हम यहाँ पे सब्ट्रैक्शन कर लेते हैं, ये प्लस माइनस हो जाएगा माइनस, तो 24 में से 16 को हम माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 8 इक्वल्स टू, यहाँ पे भी ये माइनस प्लस हो जाएगा माइनस, तो 9 में से 5 को हमने माइनस किया तो हमें कितना मिलेगा 4y। देखो यहाँ पे बिगर नंबर के साथ माइनस साइन था तो यहाँ पे हमने माइनस लगा दिया और ये वाला पार्ट जो है वो जीरो हो जाएगा क्योंकि ये प्लस और माइनस यहाँ पे ये आपस में कैंसिल हो जाएँगे। इसका मतलब अब हमारे पास क्या बाकी है, इसको हम लिख सकते हैं therefore minus four y equals to eight. तो यहाँ पे आपको प्लस और माइनस के लिए भी बहुत केयरफुल रहना होगा। नाउ अब हम y की वैल्यू निकाल लेते हैं। y equals to ये क्या हो जाएगा एट अपॉन माइनस फोर। इसको हम डिवाइड कर लेते हैं तो ये हो जाएगा फोर वन जा फोर और ये हो जाएगा फोर टू जा eight. Therefore y equals to हमें कितना मिल गया, ये माइनस यहाँ पे रिमेनिंग है तो ये हो जाएगा माइनस टू। ये y की वैल्यू को हम इक्वेशन वन और इक्वेशन टू किसी में भी रखेंगे तो हमें x की वैल्यू मिल जाएगी। तो अब मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ now put y equals to to minus two in equation two. Equation two में हम y equals to minus two लिखेंगे। तो इक्वेशन टू हमें क्या गिवन है, x minus three y equals to eight. Therefore यहाँ पे हम लिख सकते हैं x minus ये हो जाएगा थ्री और y के प्लेस में हम क्या लिखेंगे, multiply by minus two equals to eight.
Therefore ये क्या हो जाएगा? X और माइनस थ्री और माइनस टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? थ्री टू जा सिक्स। बट साइन कौन सा आएगा? पॉजिटिव रहेगा। इसका रूल आपको पता है ना, आपने ऑलरेडी सेवन स्टैंडर्ड में पढ़ा है कि अगर सिमिलर साइन के नंबर्स हैं और आप उसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो साइन हमेशा पॉजिटिव होता है। Equals to eight. Therefore x equals to ये हो जाएगा एट, ये प्लस है तो इधर आके हो जाएगा ये minus six. Therefore x equals to ये कितना हो जाएगा? एट में से सिक्स आपने माइनस किया तो आपको मिलेगा two. It means x equals to two और y equals to minus two हमें मिल गया है। और ये हो जाएगा इसका conclusion. Therefore x equals to two, y equals to minus two is the solution of the given equations. अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। ये हमने लिख लिया बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड और इसको हमने कंसीडर किया इक्वेशन वन और ये सेकंड वाला हो जाएगा इक्वेशन टू। देखो यहाँ पे टेन, फिफ्टीन और वन जीरो फाइव है, नंबर काफी बिगर है, बट ये तीनों जो है वो फाइव से डिवाइड हो जाते हैं, तो इसको हम फाइव से डिवाइड कर देंगे तो इक्वेशन थोड़ी सी छोटी हो जाएगी, जिससे उसको सॉल्व करना इजी हो जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, dividing both sides of equation two by five, तो वो हम कर लेते हैं सबसे पहले। तो देखो यहाँ पे क्या है हमारे पास इक्वेशन टू टेन एक्स, इसको हम फाइव से डिवाइड कर रहे हैं, इसके सारे पार्ट्स को हम लिख ले रहे हैं। फिफ्टीन वाई है, इसको भी हम फाइव से डिवाइड कर रहे हैं, equals to one zero five, इसको भी हम क्या कर रहे हैं, फाइव से डिवाइड कर रहे हैं। तो ये कितना हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव टू जा फाइव वन जा फाइव थ्री जा फाइव वन जा, ये हो जाएगा फाइव टू जा और फाइव वन जा। It means जो न्यू इक्वेशन बनेगा वो क्या हो जाएगा, two x plus three y equals to twenty one, और इसको हम कंसीडर करेंगे इक्वेशन थ्री। देखो यहाँ पे इक्वेशन टू को मॉडिफाई करके हमने इक्वेशन थ्री बना तो दिया, तो अब हम इक्वेशन वन और थ्री को कंपेयर करते हैं। देखो यहाँ पे टू वाई है, यहाँ पे थ्री वाई है, यहाँ पे सिंगल वन एक्स है और यहाँ पे टू एक्स है। इसका मतलब यहाँ पे कॉफिशिएंट सिमिलर नहीं है, तो हमें क्या करना होगा, उसको सिमिलर करना होगा। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, देखो यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ पे वन एक्स है, तो यहाँ पे इक्वेशन वन को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये दोनों कॉफिशिएंट सिमिलर हो जाएँगे। तो वो हम लिख लेते हैं यहाँ पे। तो ये हमने लिख लिया multiplying equation one by two. तो देखो इक्वेशन वन क्या है हमारे पास, two y minus x equals to zero, और इसके पूरे पार्ट को हम टू से मल्टीप्लाई करने वाले हैं। तो ये क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर वाई माइनस ये हो जाएगा two x equals to two zero जा जीरो। तो ये जो न्यू इक्वेशन बना है इसे हम कंसीडर करेंगे इक्वेशन फोर।
अब आप ध्यान से देखेंगे तो इक्वेशन टू को हमने मॉडिफाई करके इक्वेशन थ्री बनाया और इक्वेशन वन में हमने मल्टीप्लाई करके इक्वेशन फोर बनाया। तो अब हम कंपेयर करेंगे इक्वेशन थ्री और फोर को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टू एक्स है जो पॉजिटिव है और यहाँ पे ये माइनस टू एक्स है। इसका मतलब अब हम यहाँ पे एडिशन करेंगे बिकॉज़ ये प्लस टू एक्स और ये माइनस टू एक्स कैंसिल हो सकता है। तो अब हम क्या करने वाले हैं? इक्वेशन थ्री और फोर को ऐड करने वाले हैं। तो ये हमने लिख लिया adding equation three and four. तो इक्वेशन थ्री हमारे पास क्या है? Two x plus three y equals to twenty one और इक्वेशन फोर जो है इसको हम थोड़ा सा डिफरेंट वे में लिखते हैं। देखो यहाँ पे माइनस टू एक्स यहाँ पे दिया हुआ है तो यहाँ पे इसको हम पहले ले आते हैं क्योंकि हमें टू एक्स और टू एक्स को सॉल्व करना है। तो ये हमने पहले लिख लिया, ये प्लस फोर वाई है तो ये हम लिख लेते हैं plus four y equals to zero. अब हम क्या करेंगे, इसका एडिशन करेंगे और आपको पता है कि जब एडिशन किया जाता है तो वहां पे हमें साइन चेंज करने की जरूरत नहीं होती है। तो ये 21 में जीरो को प्लस किया तो ये हो जाएगा 21 इक्वल्स टू ये प्लस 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 ही रहेगा तो थ्री प्लस फोर कितना हो जाएगा सेवन वाई और प्लस यहाँ पे ये क्या है, ये प्लस है और माइनस है तो प्लस माइनस माइनस हो गया तो ये वाला पार्ट क्या हो गया, जीरो हो गया, मतलब ये वाला पार्ट कैंसिल हो गया। इसको हम लिख सकते हैं therefore seven y equals to twenty one. अब हम यहाँ पे y की वैल्यू निकाल लेते हैं। y इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन अपॉन सेवन। अब इसको हम डिवाइड कर लेते हैं सेवन वन जा और ये हो जाएगा सेवन थ्री जा। इट मीन्स हमें y की वैल्यू मिल गई है। Therefore y equals to three. Now put y equals to three in equation one. देखो इक्वेशन वन क्या था, two y minus x equals to zero. Therefore यहाँ पे हम लिख सकते हैं टू इंटू वाई के प्लेस में हम लिखेंगे three minus x equals to zero. Two three जा हो जाएगा six minus x equals to zero. अब हम क्या करेंगे, x की वैल्यू निकाल लेते हैं तो x equals to minus x equals to ये कितना हो जाएगा जीरो और ये प्लस है तो इधर जाके ये क्या हो जाएगा माइनस सिक्स। तो यहाँ पे क्या आएगा minus x equals to minus six. अब ये दोनों माइनस साइन आपस में कैंसिल हो सकते हैं तो ये हम लिख सकते हैं therefore x equals to six. तो हमें इसका आंसर मिल गया है x इक्वल्स टू सिक्स और y इक्वल्स टू थ्री। और ये हो जाएगा इसका conclusion, therefore x equals to six, y equals to three is the solution of the given equations.
अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड। ये है इक्वेशन नंबर वन और ये है इक्वेशन नंबर टू। आप इक्वेशन नंबर वन को देखेंगे तो यहाँ पे हमें ये थर्ड टर्म भी दिख रहा है, तो इसे कंफ्यूज ना हो, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं by using equation one. Equation one को हम थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं। तो इसको हम कैसे मॉडिफाई करेंगे, इसको हम लिख सकते हैं two x plus three y equals to, ये जो प्लस फोर है इसको हम राइट साइड में शिफ्ट करेंगे तो ये प्लस साइन माइनस साइन में चेंज हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा माइनस फोर। तो ये जो न्यू इक्वेशन हमने क्रिएट किया है उसको हम कंसीडर करते हैं इक्वेशन थ्री। एक्चुअली में वन को हमने मॉडिफाई करके इक्वेशन थ्री में कन्वर्ट किया है। तो अब ये टू और थ्री को हम कंपेयर करते हैं, तो यहाँ पे देखो x है, यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ पे फाइव वाई है, यहाँ पे थ्री वाई है। तो y का तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं, तो x को हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो, तो अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन टू को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे। ना अभी ये मल्टीप्लीकेशन हमने कर लिया, ये हो गया टू एक्स, ये हो जाएगा टू फाइव जा टेन और ये हो जाएगा टू इलेवन जा ट्वेंटी टू, और इसको हमने कंसीडर किया इक्वेशन नंबर फोर। तो अब हमारे पास modified equation number three and four है। अब यहाँ पे हम कंपेयर करते हैं, देखो कंपेयर करेंगे तो आप देखोगे कि ये प्लस में है टू एक्स और यहाँ पे भी प्लस में है, इसका मतलब यहाँ पे सेम साइन है दोनों का, तो ये दोनों को कैंसिल करने के लिए डिफरेंट साइन होने चाहिए। तो अब हम यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो ये हमने लिख लिया now subtracting equation four from three. तो यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री जो है वो हम पहले लिख लेते हैं, ये है two x plus three y equals to minus four, और इक्वेशन फोर में हमारे पास two x minus ten y equals to twenty two, और यहाँ पे हम सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं तो साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा माइनस, ये माइनस हो जाएगा प्लस और ये प्लस हो जाएगा माइनस। ना इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो ट्वेंटी टू प्लस फोर कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, बट यहाँ पे साइन हम बिगर नंबर का लगाएँगे तो ये रहेगा minus twenty six equals to, ये प्लस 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 हो जाएगा तो टेन प्लस थ्री कितना हो जाएगा थर्टीन, तो ये हम लिख लेते हैं थर्टीन वाई प्लस, तो ये आपस में कैंसिल हो जाएँगे तो यहाँ पे ये रिमेनिंग रहेगा जीरो। नाउ अब हम लिख सकते हैं therefore thirteen y equals to minus twenty six. अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे y की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो y की वैल्यू हमें कितनी मिल जाएगी, y equals to minus twenty six upon thirteen. अब इसको हम डिवाइड कर लेते हैं, ये हो जाएगा थर्टीन वन जा और ये हो जाएगा थर्टीन टू जा। सो y की वैल्यू हमें मिल गई है, y इक्वल्स टू हमें कितना मिला माइनस टू। अब ये y equals to minus two हमें मिल गया है, इसकी वैल्यू को हम इक्वेशन वन या फिर टू में रखेंगे तो हमें x की वैल्यू भी मिल जाएगी।
Now put y equals to minus two in equation number two में हम इसको पुट करते हैं। X minus five y equals to eleven, ये है इक्वेशन नंबर टू। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं x minus five, y के प्लेस में हम लिखेंगे minus two equals to eleven, इनके बीच में मल्टीप्लीकेशन है। तो ये हो जाएगा देयरफॉर x, ये क्या हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन और साइन हो जाएगा माइनस माइनस यहाँ पे plus equals to eleven, therefore x equals to eleven, ये इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो x की वैल्यू हमें मिल जाएगी वन। और ये हो जाएगा इसका conclusion. Therefore x equals to one, y equals to minus two is the solution of the given equations. अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड। ये हो गया इक्वेशन वन और ये है इक्वेशन टू। यहाँ पे आप देख सकते हैं x का कॉफिशिएंट है टू और x का कॉफिशिएंट है थ्री, तो ये दोनों तो सिमिलर नहीं है। अब सेकंड y में हम देखते हैं यहाँ पे है सेवन और यहाँ पे है वन, तो हमें इस वन को सेवन करना होगा। सो इक्वेशन टू को हमें सेवन से मल्टीप्लाई करना होगा। इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन एक्स प्लस, इसको हम करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन वन ज़ा seven y equals to twenty two में आप सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा वन हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर। और इसको हम कंसीडर करते हैं इक्वेशन थ्री।
वन में x का वेरिएबल है टू और इक्वेशन थ्री में है ट्वेंटी वन, और इक्वेशन वन में y का वेरिएबल है माइनस सेवन और थ्री में है प्लस सेवन। इसका मतलब ये दोनों आपस में कैंसिल हो सकते हैं, तो यहाँ पे हम एडिशन करेंगे।
तो इक्वेशन वन एंड थ्री को हम ऐड कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इक्वेशन वन लिखते हैं two x minus seven y equals to seven और इक्वेशन थ्री है twenty one x plus seven y equals to one fifty four. तो इसका हम एडिशन करते हैं। एडिशन में कोई भी साइन चेंज नहीं होते हैं। इसको हम ऐड करेंगे, 154 में हम 7 को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 161। ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा जीरो, और ये वाला पार्ट जो है वो कम्प्लीटली कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे भी एडिशन होगा क्योंकि प्लस प्लस है, तो ये हो जाएगा 21 प्लस टू कितना हो जाएगा 23x। देयरफॉर अब हमारे पास क्या बाकी है 23x equals to one sixty one. अब हम यहाँ पे x की वैल्यू निकाल लेते हैं, x equals to one sixty one upon twenty three. अब इसको हम डिवाइड करेंगे, ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री वन जा और ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री सेवन जा।
सो, हम लिख सकते हैं therefore x equals to seven. तो अब हमें x की वैल्यू मिल गई है। अब इस वैल्यू को हम इक्वेशन वन या टू में पुट करेंगे तो हमें y की वैल्यू भी मिल जाएगी। Now put x equals to seven in equation number two. अगर आप चाहें तो इक्वेशन वन में भी पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम वैल्यूज पुट कर देते हैं। देयरफॉर थ्री एक्स के प्लेस पे हम लिखेंगे seven plus y equals to twenty two. ये कितना हो जाएगा? देयरफॉर सेवन थ्री जा twenty one, twenty one plus y equals to कितना हो जाएगा? Twenty two. Therefore y equals to ये कितना हो जाएगा? Twenty two minus twenty one. So हम लिख सकते हैं कि y हमें कितना मिल गया? वन। और ये हो जाएगा इसका conclusion. Therefore x equals to seven, y equals to one is the solution of the given equations.
इसके साथ ही हमने प्रैक्टिस सेट 5.1 कंप्लीट कर लिया है। अब हम जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.